Hello everyone, welcome to Currentpur. तो आज के daily current affairs की सीरीज में हम लोग देखेंगे 15 सितंबर 2023 के Current Affairs को। वीडियो में एंड तक बने रहें। वीडियो के एंड में हम लोग 14 सितंबर 2023 के Current Affairs का रिवीजन करेंगे और ये Current Affairs आपके आने वाले सभी कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए काफ़ी हेल्पफुल होने वाले हैं। तो अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो चलिए देखते हैं आज का Current Affairs. क्वेश्चन है पहला कि भारत के उपराष्ट्रपति श्री जगदीप धनखड़ ने 14 सितंबर 2023 को कहा बांध सुरक्षा पर आयोजित अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन को संबोधित किया? आंसर है ऑप्शन बी, जयपुर में। भारत के उपराष्ट्रपति श्री जगदीप धनखड़ ने 14 सितंबर 2023 को राजस्थान के जयपुर में बांध सुरक्षा पर आयोजित अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन को संबोधित किया। केंद्रीय भेड़ एवं ऊन अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है? आंसर है ऑप्शन सी, अविका नगर में। केंद्रीय भेड़ एवं ऊन अनुसंधान संस्थान राजस्थान के अविका नगर में स्थित है। इसकी स्थापना उन्नीस सौ बासठ ईस्वी में हुई थी। 14 सितंबर 2023 को उपराष्ट्रपति श्री जगदीप धनखड़ ने केंद्रीय भेड़ एवं ऊन अनुसंधान संस्थान अविका नगर का दौरा किया तथा संस्थान द्वारा विकसित की गई उन्नत नस्ल की भेड़ों और उत्पादों का निरीक्षण किया। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किस राज्य में 14 सितंबर 2023 को पेट्रोकेमिकल कॉम्प्लेक्स की आधारशिला रखी? आंसर है ऑप्शन सी, मध्य प्रदेश में। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 14 सितंबर 2023 को मध्य प्रदेश के बीना में 50,700 करोड़ रुपए से अधिक की विकास परियोजनाओं की आधारशिला रखी, जिसमें पेट्रोकेमिकल कॉम्प्लेक्स सहित कई विकास परियोजनाएं शामिल हैं। इस अत्याधुनिक रिफाइनरी को लगभग उनचास हजार करोड़ रुपए की लागत से विकसित किया जाएगा और यह लगभग 1200 के, के टी पी ए यानी कि किलो टन प्रति वर्ष एथिलीन और प्रोपलीन का उत्पादन करेगी, जो कपड़ा, पैकेजिंग, फार्मा जैसे विभिन्न क्षेत्रों के लिए एक महत्वपूर्ण घटक है। दिव्यांग उद्यमियों व कारीगरों के उत्पादों और उनके शिल्प कौशल को प्रदर्शित करने के लिए सातवां दिव्य कला मेला का आयोजन 15 से 24 सितंबर को कहां आयोजित किया जाएगा? आंसर है ऑप्शन डी, वाराणसी में। दिव्यांग उद्यमियों व कारीगरों के उत्पादों और उनके शिल्प कौशल को प्रदर्शित करने के लिए सातवां दिव्य कला मेला का आयोजन 15 से 24 सितंबर 2023 तक वाराणसी में आयोजित किया जाएगा। दिव्यांगजन सशक्तिकरण विभाग द्वारा दिव्यांग उद्यमियों व कारीगरों के उत्पादों और उनके शिल्प कौशल को प्रदर्शित करने के लिए देश भर में दिव्य कला मेला आयोजित किया जा रहा है। वर्ष 2023-24 के दौरान यह कार्यक्रम देश के 12 शहरों में आयोजित किया जाएगा।
और इससे पहले भी छह जगहों पर दिव्य कला मेला का आयोजन किया जा चुका है। पहला जो हुआ ये दो दिसंबर 2022 में ही हुआ, ये दिल्ली में आयोजित किया गया था। फिर फरवरी 2023 में मुंबई में हुआ, मार्च में भोपाल में, मई में गुवाहाटी में हुआ, जून में इंदौर में हुआ और छठा जो आयोजन किया गया ये जून से जुलाई ये जयपुर में आयोजित किया गया। अजीत नीनान का अड़सठ वर्ष की आयु में निधन हो गया। वे संबंधित थे। आंसर है ऑप्शन सी, राजनीतिक कार्टूनिस्ट थे। हाल ही में प्रसिद्ध राजनीतिक कार्टूनिस्ट अजीत निनान का अड़सठ वर्ष की आयु में निधन हो गया। उन्होंने इंडिया टुडे पत्रिका में प्रसिद्ध सेंटर स्टेज श्रृंखला और टाइम्स ऑफ इंडिया में नीनन्स वर्ल्ड में महत्वपूर्ण योगदान दिया है। भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड बीईएल ने 13 सितंबर 2023 को निम्नलिखित में से किसके साथ स्वदेशी संचार आधारित ट्रेन नियंत्रण प्रणाली विकसित करने के लिए एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किया? आंसर है इसका ऑप्शन ए, दिल्ली मेट्रो के साथ। Delhi metro rail corporation DMRC और भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड बीईएल ने 13 सितंबर 2023 को स्वदेशी संचार आधारित ट्रेन नियंत्रण प्रणाली आईसीबीटीसी विकसित करने के लिए एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किया। यह साझेदारी रेल परिवहन में नवाचार को बढ़ावा देगी, लागत कम करेगी और ट्रेन नियंत्रण सिग्नलिंग सिस्टम के क्षेत्र में आत्मनिर्भरता को बढ़ावा देगी। US news and world report की सर्वश्रेष्ठ देशों की वार्षिक सूची 2023 में भारत किस स्थान पर है? आंसर है ऑप्शन बी, तीसवें स्थान पर। न्यूज एंड वर्ल्ड रिपोर्ट द्वारा दुनिया के सर्वश्रेष्ठ देशों में भारत की रैंकिंग, भारत की वैश्विक रैंकिंग में 2023 में भारत तीसवें स्थान पर पहुंच गया है। यह रैंकिंग 2022 में इकतीसवें स्थान पर था। इस रिपोर्ट में स्विट्जरलैंड शीर्ष स्थान पर हासिल शीर्ष स्थान हासिल किया है। कनाडा दूसरा स्थान, स्वीडन तीसरे स्थान पर, ऑस्ट्रेलिया चौथे और यूएसए पांचवें स्थान पर है। अंतर्राष्ट्रीय टेनिस इंटीग्रिटी एजेंसी आईटीआईए ने हाल ही में किस टेनिस खिलाड़ी को डोपिंग रोधी प्रोग्राम के उल्लंघन के कारण चार साल का बैन लगा दिया है? आंसर है ऑप्शन सी, सिमोना हालेप को। दो बार की ग्रैंड स्लैम चैंपियन रोमानियाई टेनिस खिलाड़ी सिमोना हालेप को दो अलग अलग डोपिंग विरोधी सॉरी डोपिंग रोधी संहिता के उल्लंघन पर चार साल के लिए प्रतिबंधित कर दिया गया है। सिमोना हालेप पर दो उल्लंघन के आरोप हैं, जिसमें 2022 में अमेरिका ओपन के दौरान डोप परीक्षण में विफल होना और एथलीट जैविक पासपोर्ट में अनियमितता शामिल है। किस भारतीय महिला क्रिकेट खिलाड़ी को 2023 टाइम 100 नेक्स्ट की सूची में शामिल किया गया है?
आंसर है ऑप्शन डी हरमनप्रीत कौर को। भारतीय महिला क्रिकेट टीम की कप्तान हरमनप्रीत कौर को 2023 Times 100 next the emerging leader shaping the world सूची में शामिल किया गया है। भारतीय महिला क्रिकेट टीम की कप्तान हरमनप्रीत कौर समेत तीन भारतीयों को टाइम पत्रिका ने लिस्ट 100 में शामिल किया है। 13 सितंबर को जारी 2023 Time 100 next the emerging leader shaping the world सूची में हरमनप्रीत कौर के अलावा भारत से नंदिता वेंकटेशन और वीनो डेनियल को शामिल किया गया है। विदेश मंत्रालय ने किसे ऑस्ट्रेलिया में भारत के अगले उच्चायुक्त के रूप में नियुक्त किया है? आंसर है ऑप्शन ए गोपाल बागले को। केंद्र सरकार ने 14 सितंबर 2023 को निम्नलिखित में से किस राज्य के किसानों के लिए फसल वर्ष 2023-24 में अफीम पोस्त की खेती के संबंध में लाइसेंस की वार्षिक लाइसेंसिंग नीति की घोषणा की है? आंसर है ऑप्शन डी उपयुक्त सभी में, मध्य प्रदेश, राजस्थान और उत्तर प्रदेश में। केंद्र सरकार ने 14 सितंबर 2023 को मध्य प्रदेश, राजस्थान और उत्तर प्रदेश के किसानों के लिए फसल वर्ष 2023-24 में अफीम पोस्त की खेती के संबंध में लाइसेंस की वार्षिक लाइसेंसिंग नीति की घोषणा की है। इस नीति में शामिल सामान्य शर्तों के अनुसार इन राज्यों में लगभग एक दशमलव एक दो लाख किसानों को लाइसेंस दिए जाने की संभावना है। इस प्रकार की खेती का मुख्य कारण बढ़ोतरी घरेलू और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर शारीरिक दर्द कम करने संबंधी देखभाल और अन्य चिकित्सा उद्देश्यों के लिए औषध तैयारियों की बढ़ती मांग को पूरा करने के उद्देश्य से की गई है। उत्तरी अफ्रीकी देश के पूर्वी हिस्सों में 10 सितंबर 2023 को आए किस तूफान के कारण हजारों लोगों की मौत हो गई? आंसर है ऑप्शन बी डैनियल तूफान के कारण। उत्तरी अफ्रीकी देश के पूर्वी हिस्सों में 10 सितंबर 2023 को आए डेनियल तूफान के कारण जनमाल का काफी नुकसान हुआ। डेनियल तूफान के कारण लीबिया में 5000 से अधिक लोगों के मारे जाने और 10,000 से ज्यादा लोगों के लापता होने की आशंका है। डेनियल एक तीव्र भूमध्य सागरीय तूफान है जिसे मेडिकेन के नाम से भी जाना जाता है। तो चलिए अब 14 सितंबर 2023 के Current Affairs का रिवीजन करते हैं। किस देश की Airbus defence and space AD space ने C two ninety five tactical military airlift plane Bharat को सौंपा? तो स्पेन का। पांचवी राष्ट्रीय व्हीलचेयर रग्बी चैंपियनशिप 2023 का खिताब किसने जीता? तो महाराष्ट्र ने जीता। प्रसिद्ध उस्ताद अली जकी हैदर का 8 सितंबर 2023 को नई दिल्ली में निधन हो गया। वे किस वाद्य यंत्र से संबंधित थे? तो रुद्र वीणा वादक थे। रक्षा मंत्री श्री राजनाथ सिंह ने 11 राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों में कितने करोड़ रुपए से अधिक की लागत से निर्मित सीमा सड़क संगठन की 90 बुनियादी ढांचा परियोजनाएं राष्ट्र को समर्पित किया? तो 2900 करोड़ रुपए की लागत से।
राष्ट्रीय हिंदी दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है 14 सितंबर को और विश्व हिंदी दिवस मनाया जाता है 10 जनवरी को। महिला एशियाई हॉकी चैंपियंस ट्रॉफी 2023 की मेजबानी कौन सा देश कर रहा है? तो ये भारत कर रहा है, ये झारखंड में आयोजित किया जाएगा। राष्ट्रपति ने 13 सितंबर 2023 को किस राज्य में राष्ट्रीय ई विधान एप्लीकेशन नेवा का उद्घाटन किया? तो गुजरात में। डिजिटल परिवर्तन के लिए जनसंख्या स्तर पर कार्यान्वित सफल डिजिटल समाधानों को साझा करने के सहयोग पर भारत किस देश के साथ समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर को मंजूरी दी है? तो अर्मेनिया गणराज्य, एंटीगुआ, बारबुडा एवं सिएरा लियोन के साथ। 12 सितंबर 2023 को किसने भारतीय सौर ऊर्जा निगम लिमिटेड के निदेशक के रूप में कार्यभार संभाला? तो श्री जोशी श्री जोशीत रंजन सिकीदर ने। इंडोनेशिया बैडमिंटन मास्टर्स 2023 का खिताब किसने जीता? तो ये किरण जॉर्ज ने जीता। तो चलिए अब आंसर देखते हैं पिछले वीडियो के क्वेश्चन का। क्वेश्चन था कि डेनियल तूफान ने किस देश में भारी तबाही मचाई? तो आंसर हो जाएगा इसका लीबिया में। और अब आज का सवाल, रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने किस राज्य में बनाए गए नेचीफू सुरंग देश को समर्पित किया? आपके पास ऑप्शन है हिमाचल प्रदेश, लद्दाख, सिक्किम या फिर अरुणाचल प्रदेश। आप अपना आंसर कमेंट बॉक्स में लिखें। वीडियो पसंद आया तो हमेशा की तरह एक लाइक जरूर कर दें, अपने दोस्तों के साथ इसे शेयर भी जरूर करें। धन्यवाद।